स्मस्कार दोस्तों आप सीखे चैनल में आपका स्वागत है आज मैं दो रंग का एक बहुत ही कुबसूरत डिजाइन बना रही हूँ जिसे आप किसी भी प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं चाहें लेडिस स्वेटर में, बच्चों के स्वेटर में, श्रग में, स्टॉल में, श्रग में, किसी भी प्रोजेक्ट में आप इसे अप्लाई कर सकते हैं इसे बनाने के लिए हमें सम की संख्या में फंदे चाहिए और डिजाइन चुकि रॉंग साइड से शुरू हो रहा है इसलिए एक लाइन और आप बार्डर बनाके रॉंग साइड में आ जाएं औ दूसे रंग का उन अटैश कर लेंगे और सभी फंदे सलाई में दो बार उन लपेटते हुए उल्टे बना लेंगे सलाई में दो बार उन लपेटा और उल्टा बना लिए हैं इसी तरह करते हुए पूरी लाइन कम्प्लीट कर लेंगे सबी फंदे सलाई में दो बारून लपेटते हुए उलते बना लिए गए हैं अब ये डिजाइन का दूसरा लाइन है और फ्रांट साइड अब चार फंदो को हम खोलेंगे और तीसरे चौते फंदे को उठाएंगे और पहले दूसरा फंदा इसके अंदर से इसे निकाल लेंगे अब चारो फंदो को उल्टा बुन लेंगे फिर नेक्स्ट चार फंदे हम उदेरेंगे चार फंदे खोलेंगे तीसरे चौते फंदे को उठाएंगे और इसके अंदर से पहला दूसरा फंदा इसे निकाल लेंगे और फिर चारो को उल्टा बुन लेंगे नेक्स्ट चार फंदे हम उदाड़ेंगे चारो को उल्टा बुन लेंगे इसी तरह चार फंदो को हम खुलते जाएंगे और तीसरे चौते के अंदर से पहले दूसरे को ऐसे निकाल लेंगे और फिर चारो को हम उल्टा बुन लेंगे थर्ड रो और रॉंग सैट अब हम अपने प्राइमरी कलर से सभी फंदो को दो बार सलाएं में उल्टा बुन लेंगे प्राइम प्राइम लेंगे दो फंदे सीधे बुन लेंगे फिर नेक्स्ट चार फंदो को खोलेंगे तीसरे चौते के अंदर से पहला दूसरा फंदा निकाल लेंगे और फिर चारो को हम उल्टा बुन लेंगे नेक्स्ट चार फंदे खोलेंगे तीसरे चौते के अंदर से पहले दूसरे को हम इसे निकाल लेंगे और फिर चारो को उल्टा बना लेंगे इसी तरह चार फंदे हम खोलते जाएंगे और तीसरे चौते के अंदर से पहला दूसरा फंदा निकाल लेंगे और फिर चारो को उल्टा बुन लेंगे लास्ट में दू फंदे बचेंगे जिन्हें हम सीधा बना लेंगे अब रॉंग सैट से फिर हम अपने सेकेंडरी कलर से सभी फंदे सलाई में दो बार उन लपेटते हुए उल्टा बना लेंगे इस डिजाइन में हम दोनो सैट से सिर्फ उल्टा उल्टा ही बुन रहे हैं प्रंट से भी और रॉंग साइड से भी दोनों साइड से हम सर्फ उल्टा उल्टा ही बुन रहा है उल्टी साइड में हम पंदो को सलाई में दो बार उंड़ पेटते हुए उल्टा बुन रहा है फिर हम अपना दूसरा लाइन दोराएंगे याने कि चार फंदा खोलेंगे तीसरे चौथे फंदे के अंदर से पहला दूसरा फंदा निकाल लेंगे और फिर चारों को उल्टा बुन लेंगे इसी तरह करते हुए पूरी लाइन कंप्लीट कर लेंगे फिर रांग साइट से हम अपना प्राइमरी कलर से सब भी फंदे स्लाइमे लेंगे दो बार उन लपिटते हुए पुल्टा बुन लेंगे एक रंग के उन से दो बार एक रंग के उन से दो बनाने के बाद अगले दो सलाई दूसरे रंग के उन से बनाय जा रहा है जब हम अपने प्राइमरी कलर से बुनाई कर रहा है तो शुरू के दो फंदे हम सीधे बना रहा हैं और फिर नेक्स चार फंदा हम खोलेंगे और तीसरे चौते फंदे को उठाएंगे और पहला दूसरा फंदा इसके अंदर से निकाल लेंगे और फिर चारों फंदो को उल्टा बुन लेंगे चार फंदो का यह डिजाइन है डो लाइन का अगले लाइन में हम दो फंदे जो है सीधा बुर लेंगे इस डिजाइन को हम चाहें तो सिंगल कलर में भी बना सकते हैं और लास्ट के दो फंदे सीधा बुलेंगे तो देखिए फैंस एक खुब्सूरस सा पैटर्न बनता चला जाएगा तो लाइन का यह रिपीटेड डिजाइन है और तो देखिए फ्रेंस डिजाइन आपके सामने है सामने से यह ऐसा दिखाय दे रहा है और पीछे से ऐसा इसे आप सिंगल कलर में भी बना सकते हैं और दो रंग में भी देखे कितना खुबसूरत लग रहा है तो फ्रेंट्स डिजाइन आपके सामने है यदि आपको अच्छा लगा हो तो आप इसे अपने स्वेटर में बनाईए इसे बच्चों के स्वेटर में अपलाई कीज़े जैन्ट स्वेटर में भी ये बहुत खुबसूरत लेगा आप किसी भी प्रोजेक्ट में इसे अपलाई कर सकते हैं तो फ्रेंट्स डिजाइन आपके सामने है यदि आपको अच्छा लगा हो तो आप इसे अपने स्वेटर में बनाईए इसे लाइक कीज़े चैनल को सबस्क्राइब कीज़े डिजाइन को अपने दोस्तों में अपने रश्तेदारों में शेयर कीज़े बेल आइकन प्रेस कीज़े ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद